बच्चों पी एस सेकेंड ईयर में सेमेस्टर फोर में आपका इंग्लिश का टेक्स्ट बुक है सेंटर स्टेज, उसमें फर्स्ट प्ले है आपका the envoy और उसमें हम क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। आज हम सेकंड क्वेश्चन करेंगे, उसमें है आपके पांच क्वेश्चन जो हंड्रेड वर्ड्स में आंसर करना है। हम समझेंगे कि कैसे समरी से आंसर छांटने हैं और कोई क्वेश्चन का आंसर हमें ढंग, एकदम ढंग से प्रॉपरली आता है तो कैसे अटेम्प्ट करना है, नहीं आता तो फिर भी खाली छोड़ने के बजाय कुछ भी लिखना कैसे होता है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप क्वेश्चन आंसर याद ही ना करो कि कुछ भी तो लिख के आना ही है, वो लिख दें, उसमें नंबर नहीं मिलते। वो तो बिल्कुल लास्ट मोमेंट की बात होती है। ईमानदारी से काम करना है, अपने प्रति ईमानदार रहें। हाँ, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट आपका Krishna, Krishna's visit as an envoy stands for, stands for का मतलब के लिए होना, ये है भी पीस यानी शांति और उनका दोबारा से यूनिटी हो जाए, यानी फिर से पैचअप हो जाए, यानी लड़ाई झगड़ा ख़त्म कर दें। बिटवीन मतलब दो के बीच की बात, कौन कौन, पांडव और कौरव। एक्सप्लेन करना है कि जो भगवान श्री कृष्ण दूत बन के गए हैं पांडवों के, कौरवों के पास, वो उनकी विजिट का पर्पज, उनके जाने का उद्देश्य है क्या था कि उनके बीच में लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो, बीच में जो प्रॉब्लम है वो सोल्व आउट हो जाए और जो भी समस्या है उसका समाधान हो जाए, उसको एक्सप्लेन करना है। अगर ये छोटा क्वेश्चन होता बच्चों तो सीधे सीधे आंसर कर देते कि उनके बीच में जो डिस्प्यूट था इनहेरिटेंस के डिस्ट्रीब्यूशन का, उसको सोल्व आउट करने के लिए भगवान श्री कृष्ण का लास्ट एफर्ट था कि युद्ध ना हो, युद्ध की स्थिति को अवॉइड करने के लिए, कि to avoid the condition of war Krishna went as an envoy to the Kauravas. कौरवों के पास एक इनवॉय बन के, वो दूत बन के गए। आंसर कर देते सिंपल, लेकिन इसमें करना है कि हंड्रेड वर्ड्स में आंसर करना है, तो इस तरीके से हमारे आंसर का फॉर्मेट भी बदल जाएगा। कोई भी बड़ा क्वेश्चन आ जाए इन दोनों में से, सेकंड और थर्ड क्वेश्चन में से कोई भी अपना अपन जो आंसर लिखना होगा उसमें सबसे पहले हम लिखते हैं अबाउट the play, दूसरे नंबर पे हम लिखते हैं अबाउट the play right, यानी लेखक के बारे में, नाटककार के बारे में। नाटककार के बारे में हमने पढ़ रखा है कि इनके प्ले सारे गुम हो गए थे और बीसवीं शताब्दी के शुरुआती दशकों में हमें थोड़ा बहुत इनके प्ले का बेरा लग गया और कालिदास ने इनका जिक्र किया है अपने प्ले में और वो प्रभावित हुए हैं इनके भास के प्ले से। और इस प्रकार हम जान सकते हैं कि संस्कृत भाषा में बड़े ज़बरदस्त ये नाटक कर रहे हैं, इनकी डायलॉग डिलीवरी बड़ी ज़बरदस्त है और लगभग महाभारत और रामायण के दृश्यों में से पिक किए हैं अपने प्ले का सब्जेक्ट मैटर। ये हमने अबाउट the play right लिख दिया। तीसरी बात हम लिखेंगे कि शुरुआत कर देंगे क्वेश्चन की, थोड़े सी समरी लिख देंगे कि क्या इस प्ले में है और क्या कहाँ से शुरुआत हो रही है और फिलहाल जो पूछ रखा है वो उसकी शुरुआत कैसे है और फिर आगे कहानी कैसे बढ़ रही है, यानी कहानी को क्वेश्चन की स्टेटमेंट तक लेके आना है। कैसे, इसमें क्या रखा है, कृष्ण का जिक्र है तो कृष्ण एज एन इनवॉय है, ठीक है, नाटक का नाम भी दी इनवॉय है। अब कह रहे हैं कि जो शांति और जो लड़ाई झगड़ा ख़त्म करके जो पैचअप होने की बात की जा रही है, उसका एक ही पर्पस था कि वॉर अवॉइड हो जाए, वार की सिचुएशन ना हो, क्योंकि युद्ध में जीत तो एक साइड की होती है, because in war only one side is the winner but there is loss of both sides. दोनों तरीके, दोनों तरफ से जो भी आ, आ, क्या कह सकते हैं हम, टीम होती है, दोनों टीम का ही लॉस होता है जबकि जीत एक की होती है। और उसको अवॉइड करने के लिए भगवान श्री कृष्ण दूत बन के जाते हैं किन के पास, पांडवों के दूत बन के जाते हैं कौरवों के पास। तो जी यह बात हमने लिख दी, हमने समरी पढ़ी होगी, समरी में थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। फिर हमने क्वेश्चन पढ़ना है, क्वेश्चन के स्टेटमेंट पढ़ने के बाद आंसर खुद से बनाने की सोचना है, सीधा आंसर को कॉपी नहीं करते, पहले अपना दिमाग में खड़े खोदने हैं, अपने दिमाग से सोचना है कि मैं अपनी तरफ से इसका आंसर सोचूं तो क्या हो सकता था, क्योंकि अल्टीमेट गोल क्या है स्टडी का, स्टडी का अल्टीमेट गोल क्वेश्चन आंसर रट के, सिलेबस रट के, गाइड रट के, पेपर लिख के और डीएमसी लेकर घर जाना नहीं है। वो तो चलो कोई भी हो जाएगा, वो तो एक प्रैक्टिकल चीज़ है जो दिखती है, लेकिन जो मेन बात है स्टडी का कि आपकी पर्सनल थिंकिंग कैसे डेवलप हुई, आपकी अपनी थिंकिंग प्रोसेस कैसे इम्प्रूव हुआ, एज ए पर्सन आपने क्या सीखा, आपके पर्सनैलिटी, आपके व्यक्तित्व में क्या विकास हुआ, क्या डेवलपमेंट हुई। डीएमसी तो ठीक है, घर जाकर टच में धर देंगे या फिर उसका बेस पर कोई नौकरी नाकरी देख लेंगे या फिर अपने शौक खातर डिग्री ली है, जो भी वजह रही है। लेकिन बच्चों जो एज ए पर्सन आपका व्यक्तित्व का विकास होता है वो ज़िंदगी भर काम आएगा, क्योंकि अब तक की ज़िंदगी में जो आपने आपके पर्सनैलिटी का जो डेवलपमेंट हुआ है या फिर जिस टाइप के आप पर्सन हो वो सब कार्य करता है, वो सब काम आता है फ़िलहाल आपके सीखने में, फ़िलहाल आपकी डिग्री में। इसी प्रकार जो हम सीखेंगे वो भी तो कलेक्टिवली काम आएगा। अब आपने अपनी थिंकिंग प्रोसेस को डेवलप करना है ताकि आप सीखने में सक्षम हो और जब आप ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे तो आपके व्यक्तित्व का जो विकास हुआ, जो आपका व्यक्तित्व बना, वही तो काम आएगा ज़िंदगी की दूसरी बातों में। कहते हैं ना कि पढ़ाई के काम आई, बिना पढ़ाई भी मनुष्य वही ज़िंदगी गुजारे हैं। तो वही तो बात है कि अगर पढ़ाई लिखाई से आपका थिंकिंग, आपकी सारा कुछ एक डेवलपमेंट एक सिस्टमेटिक तरीके से आगे बढ़ता है ना, वही तो लाइफ में काम आएगा। डिग्री तो फिर भी धरी जाओगे करने। आप मेरी बात समझ पाए होंगे। आगे बढ़ते हैं कि जी क्वेश्चन था अपना, किन क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों?
How does कि कैसे भास ने पर्सोनिफाई किया, मानवीकरण किया सुदर्शन का। अब छोटा क्वेश्चन होता तो इसका आंसर कर देते, भास हमारे राइटर हैं, पर्सोनिफिकेशन का मतलब मानवीकरण और सुदर्शन चक्र कृष्ण का था, यहाँ पे इंसान के तौर पे प्रेजेंट कर दिया सुदर्शन को। और भी छोटा क्वेश्चन होता तो सीधा सीधा कह देते मानवीकरण किया गया है, इंसान के तौर पे सुदर्शन को दिखाया है। वैसे तो सुदर्शन एक सर्कल था जिसका चुगरदा नु पहने पहने से दंद होया कर देना, और बीच में बीच से भगवान श्री कृष्ण उंगली में इस सुदर्शन चक्र को ऐसे चलाते थे और किसी भी दुश्मन का खात्मा करना तो भगवान श्री कृष्ण कमांड देते थे कि जाओ भाई फलाना तकड़ा की नड़ काट लिया। अब बड़ा क्वेश्चन अपना, तो हम बड़े क्वेश्चन में कैसे अटेम्प्ट करेंगे? बड़े क्वेश्चन में आम, हम बताएंगे about the play, about the playwright. उसके बाद बात आती है भास की, भास हमारे प्ले राइट हैं। फिर बात करेंगे पर्सोनिफाई करना क्या है। हिंदी में प्रकृति का मानव के रूप में चित्रण होता है, लेकिन यहाँ पर्सोनिफिकेशन का मतलब है कोई भी नॉन लिविंग थिंग्स होती है, कोई भी नॉन लिविंग थिंग्स, उनको as a person, as a person treat किया जाए। इंसानी गुण, इंसानी गुण क्या क्या होते हैं? बोलना, सुनना, चल, चलना, आ, समझना, यानी मानस बना दे, सीधी सीधी बात है। अब वो सुदर्शन चक्र तो एक सर्कल था, नॉन लिविंग थिंग थी, उसको इंसान के रूप में उसने रूप धारण कर लिया। नाटक में सुदर्शन चक्र कृष्ण की आंगली में कौन गलदा, चक्री कौन कटदा, वो मानस बन कहा जाए, यह बात है। और फिर इंसान बनने के बाद वो क्या बातें करते हैं, थोड़ी सी लिख देंगे कि दुर्योधन की नाड़ काटण खातर कृष्ण ने कहा सुदर्शन चक्र हाजिर हो, वो हाजिर हो गए। अब सुदर्शन चक्र ने सियाणी बात करी, बोला क्यों खाम खा बोला गेल बावले है, बोला क्यों डांगर गेल डांगर होए, दुर्योधन तो बावला है, पागल पड़ा है, क्यों इसका गेल खेड़ मारी। सियाणी सियाणी बात करके समझा दे है। कृष्ण भी अपनी बात मान ले कि ठीक है, क्यों माथा मारिया, चल अड़ता चलांगे। अगला क्वेश्चन है अपना, धृतराष्ट्र अपोलोगाइज करते हैं, माफी मांगते हैं कृष्ण से, ऐसा क्यों, क्यों मांगते हैं माफी? वह बात about the play, about the playwright, फिर थोड़ा बहुत समरी लिख दी इस प्ले में। फिर आगे बढ़ते हैं कि यहाँ तक पहुँचते हैं जो कहानी इसमें पूछ रखी है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में पूछ रखा है धृतराष्ट्र माफी मांगा कृष्ण ते, तो उस दृश्य तक पहुँचते हैं जब माफी मांगी जा रही है। माफी क्यों मांगी? क्योंकि दुर्योधन ने कड़ी बिगाड़ दी, खेल बिगाड़ दिया। क्यों बिगाड़ा? कृष्ण दूत के रूप में आए, हाँ जी।
अब दुर्योधन नाट गया, मैं नहीं मानू जो भी तेरी सलाह है, प्रॉपर्टी का बंटवारा को नहीं करूं। कृष्ण जी जाने लग गए। दुर्योधन बोला, नू क्यों कर चला जाएगा, पकड़ो इसने सारे जने लाके, और उसका पाछा गाम ला दिया। इब गाम ला दिया तो कृष्ण को उठ गया छो। कृष्ण ने अपना सुदर्शन चक्र बुला लिया और रुक्का मारा, बोला सुदर्शन चक्कर हाजिर हो। सुदर्शन चक्कर घूम घूम कर आंगली मारने के बजाय वो मानस के रूप में उतर आए। अब सुदर्शन बोलिया, अग क्यों महाराज काली ठाई छोड़ा नहीं सा मानस ने। कृष्ण बोला, ना इसकी नाड़ तो काटनी पड़ेगी। धृतराष्ट्र का नु हो गया, छोरा तो गया भाई, खाम खाई इसने बोला ने कर दिया ना काम खराब। इब धृतराष्ट्र बोले कृष्ण तई, हे भगवान, ओ my Lord, ले मेरा सिर तेरे पाया में, I put my head on your feet, ले भी मेरा सिर तेरे चरणा में है, मेरा छोरा ने माफ कर दे, इसकी नाड़ ना कटे। इब कृष्ण बोला ठीक है, सुदर्शन की बात मान कर मेरे छोटा नहीं से ऐसा मानस के के माथा मारना चल पड़े हैं। पॉइंट की बात क्या थी कि धृतराष्ट्र ने गलती क्यों मानी? धृतराष्ट्र ने गलती मानी क्योंकि दुर्योधन पाछा पड़ रहा था कृष्ण के, उसके लिए बेइज्जती कर रहा और पाछे तो बोला पकड़ो पकड़ो। कृष्ण बोला तना मैं दिन में तारे दिखाऊंगा। या तो धृतराष्ट्र ने माफी मांगनी पड़ी, नु सोचा बूढ़ा मानस की तो क्या बात टालेगा, फिर कृष्ण ने माफ भी कर दिया। कौन? दुर्योधन। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, डी क्वेश्चन है सम अप, मतलब नु निचोड़ सा बनाना है क्या का, पांडवों का जो गुस्सा था, जो नाराजगी थी, कृष्ण ने किस तरीके से डिस्क्राइब किया है। तो बच्चों वही बात, about the play, about the playwright, थोड़ी बहुत प्ले की समरी। अब पहुंचते हैं क्वेश्चन में जो बात पूछ रखी है उस तक। बात पूछ रखी है कि पांडवों की नाराजगी। पहली बात, पांडव कौन? पांडव पांच, उनके सौ कजिन थे वह कौरव थे, नरे थे। इब कौरव नाट गए, बोले पांडवा ते हम उनकी प्रॉपर्टी को नहीं देंदे, बाढ़ में जाओ। उनके हिस्सा के खेत, उनके हिस्सा के घेर, उनके हिस्सा के गांव गुआंढ, जमीन, एवरीथिंग, घोड़े हाथी भैंस डांगर, आम नहीं देंदे, घास का एक तिनका भी, मतलब मूसी का पुंजर देने ते भी नाट गए कौरव। इब पांडव का पांडवा को उठ गया छो, उनका नू होगी भाई हम बराबर के हाँ, क्यों क्या थम गणे हो, तो इसका मतलब थोड़े ना थम हमारे हिस्सा की जमीन मार लोगे। इब कृष्ण ने बताया अक मैं आखिरी संदेश लेकर आया हूँ, आखिरी कोशिश है, दुर्योधन और तिकवा है, दूत बनकर आया हूँ, बात मान लो, घर के घर में बात रह जाएगी ना तो खाम खा खेल बिगाड़ने वाली बात है। या तो <clears throat> इस दौरान कृष्ण जी कह रहे हैं कि किस तरीके से, वो तरीका क्या था गुस्सा डिस्क्राइब करने का। एक तो सीधा सीधा कह फलाना धकड़ा भाई छो में है और वो थारता नाराज है, एक वो नाराजगी का तरीका डिस्क्राइब करना, कृष्ण जी ने डिस्क्राइब करा, एक्सप्लेन किया कैसे कि भाई तेरे याद होना चाहिए अर्जुन इसे इसे तीर चला दे है, तेरे याद होना चाहिए भीम का वो नहीं भीम गोड्डा सुना भी होगा किते, मतलब भीम ने गुस्सा गोड्डा मारा धरती में तो पानी लिकड़ आया कि मैं, यानी उनकी ताकत की बात बताना। फिर नु कहते हैं भीष्म पितामह को भी सिंगल हैंडेड हरा दिया था उनने युद्ध में, यानी थम क्यों खाम खाई से मानसा गेल पंगा लो हो, इनडायरेक्टली कृष्ण नु कहे है जब हम युद्ध करोगे तो थारी खैर नहीं है। उनने तो इसे ताकतवर इसे नु स्किलफुल मानस है ना, आज मानू एक तीर इसा मारेंगे उस तो सौ तीर लकड़ेंगे थारम थारा नुकसान घना हो जाएगा। यानी पांडवों की ताकत को एक्सप्लेन कर रहे हैं कि किस तरीके से क्या क्या उनमें स्किल है और थारा क्या क्या नुकसान कर सके हैं, यह कोशिश कृष्ण की है। लास्ट क्वेश्चन है, who is referred to as the lotus eyed lord question mark, why is he angry. पहली बात, कमल नयन भगवान कौन है और वो गुस्सा में क्यों है? अपनी प्ले में एक के भगवान है, भगवान श्री कृष्ण जी का जिक्र है जो कि दूत के रूप में है और प्ले का नाम भी क्या है, दी इनवॉय। अब उनकी छो मान की बात करवाएंगे, क्यों छो में है? दूत के रूप में आए थे, ठीक है, दुर्योधन और का काम है कि भाई इनकी बात माननी है कि नहीं माननी। और भगवान श्री कृष्ण जी का प्रोफेशन था उस समय के लिए, वो प्रोफेशनल मानस बनकर गए थे कि मैं अपना मैसेंजर का काम पूरा कर कर जाऊंगा, मानना ना मानना थारा काम है, नहीं मानने तो चलो भाई अपना घर चलांगे। अब भगवान श्री कृष्ण जब जाने लग गए तो दुर्योधन का पहली बात उनका स्वागत के टाइम पर उनकी इंसल्ट करना, पूरी राम कहानी में नुए बेइज्जती करी जा, तू बोला हाथी घोड़ा की बात करे हम नहीं देते घास का तिनका भी, अब बोला जा जो हर जो बना कर लिए हमने दिया करते अपने हिस्सा की जमीन, बोला थारा हिस्सा की नहीं वो अपना हिस्सा की मांग रहे हैं। कृष्ण का वह दुर्योधन थे थारा हिस्सा थाम रखो उनका हिस्सा वो दो। दुर्योधन बोले हमने देंदा कुछ भी, अरे तो लंडा ले जाए। कृष्ण चल पड़े, जांदा जांदा बोले नु क्यों कर जा है इसने, नु क्यों कर जाना है, पकड़ो रे पकड़ो रे, बोला घलो इसने बोरा में। इब कृष्ण उठ गया छो, बुला लिया सुदर्शन चक्कर, बोला तेरी न्याड़ मैं काटूंगा। फिर धृतराष्ट्र पाया में पड़ा है बेचारा कृष्ण के, अन्नू कहे मेरा छोरा ने बकस दे, इसका तो दिमाग तो पैदल है, बावली बूझ है, इसने बकस दे तेरी जान, इसकी जान बकस दे और तेरा भला होगा, तेरा शुक्र गुजार मनाऊंगा मैं। फिर कृष्ण अपने ठंडा पड़े है, सुदर्शन भी समझाओ है, बोला क्यों, बोला गोबर गेल गोबर होए, बोला चल ना तो चलेंगे, बोला ठीक है, इस मानस गेल के माथा मारना। अब यो इस तरीके की बातें मुझे उम्मीद आपको समझ में आ गई होगी। ये कदा बालक कनु दिक्कत हो उसका भी हरियाणवी क्यों, बल्कि हरियाणा में रह कर हरियाणी हरियाणवी नहीं आई तो मेरे ख्याल में अंग्रेज थोड़ा कोई भी नहीं बैठा। और अपनी भाषा में जो बात समझ में आवे है, पहली बात है समझ में आना, फिर बात है अपनी तरफ से वो क्या समझोगे, उस अपनी तरफ तक क्यों कर बनाओगे। तीसरी बात है जो कर हमने लिखना है वह लैंग्वेज बनानी। जब थारा पल्ले ही नहीं पड़ी तो अंग्रेजी टू अंग्रेजी तो भी किताबा में है और इतनी समझ में आनी तो थारा में जाती। तो बड़को भाषा पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हरियाणवी हमारी बोली है, हिंदी हमारी मातृभाषा है, दोनों आवेंगी जब जाकर तीसरी भाषा का पिलर हमारा स्ट्रोंग होगा। अंग्रेजी क्यों नहीं आती? क्योंकि ना तो आंदी हरियाणवी ढंग से और हिंदी तो जमा ही नहीं आती। अपनी जान मन सोचा जानो समझ में आ जाए तो आप हिंदी जब अपनी तरफ से सेंटेंस बनाओगे ना, वाक्य बनाओगे हिंदी ने, जब बेरा लगेगा एक भी वाक्य जब हम शुद्ध लिख दो तो। यानी भाषा का बेस हुआ है खुद जब बोलण सीखे आपा, वह भाषा जब हमने ढंग आ जाएगी, वह थोड़ी बहुत मजबूत होवेगी तो हम उम्मीद कर सका हाँ दूसरी भाषा मजबूत होवेगी। एक भाषा भी ठीक ढंग से नहीं आती तो दूसरी भाषा तो भूल जाइयो, बिना नीम का घर बरगा है, कदे भी ढह सके है, ढहना दूर की बात बना ही कोनी। तो बल्कि ये थे आज के क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में हम थर्ड क्वेश्चन निपटावांगे, किस तरीके से क्वेश्चन आता है तो क्यों कर अटेम्प्ट करना है, नहीं आता तो लोगा द्वारा क्यों कर लाना है। मन लग गया है थारा समझ में आ गई होगी। और फिर इस क्वेश्चन को जल्दी जल्दी निपटाएंगे, उसके लिए आप बेहतर होगा कि समरी पढ़े, नहीं तो वीडियो को बार बार सुने, लगभग आपको आइडिया क्लियर हो जाएगा कि कहानी में के जिक्र है और क्वेश्चन क्यों कर पूछ रखे हैं और क्वेश्चन अटेम्प्ट क्यों कर करने हैं। तो इसमें हम लास्ट क्वेश्चन में ये भी सीखेंगे कि क्वेश्चन आता है तो कैसे लिखना है, नहीं आता तो भी कुछ ना कुछ तो लिख के आना ही आना है।